ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। स्वागत है आप सभी के अपने इस यूट्यूब चैनल JIWAN JINE KI KLA में। आइए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे हम सभी घड़ी के संबंध में। सभी को घड़ी पहनने का शौक होता है और ये अच्छी बात भी है। बहुत से लोग घर में अपने ऑफिस में दीवार पर घड़ी लगाते हैं, छोटी घड़ी तो कोई बड़ी घड़ी लगाता है, कोई टेबल पर रखते हैं। रखनी भी चाहिए क्योंकि घड़ी जो है हमें सही समय बताती है और प्रगति का ये सूचक भी है। लेकिन वहीं पर घड़ी से संबंधित कुछ नियम हैं। अगर वास्तुशास्त्र के अनुसार आप घड़ी को रखते हैं, आप सही दिशा में घर में घड़ी रखते हैं, लगाते हैं, तो आपको ये सही समय ला देती है और आपके लिए सकारात्मक होती है, जीवन में सफलता देती है। वहीं अगर गलत दिशा में लग जाए तो वो आपको निगेटिव इफेक्ट दे करके नुकसान करने लग जाती है। इसलिए ध्यान रखें कि वास्तु में घर की दक्षिण दिशा यम की दिशा मानी जाती है। साथ ही साथ ये दिशा ठहराव की दिशा है, इसलिए इस दिशा में घड़ी लगाएंगे तो प्रगति आपकी धीमी हो जाएगी, रुक जाएगी, उसमें ठहराव आ जाएगा। साथ ही साथ ये दिशा घर के मुखिया के लिए होता है, तो इस दिशा में घड़ी लगाना आपके घर के मुखिया के स्वास्थ्य को बुरा बना सकता है, प्रभावित कर सकता है। तो इसलिए कभी भी दक्षिण दिशा में घर के आपको घड़ी नहीं लगानी चाहिए। इस बात को हमेशा जहन में, ध्यान में रखिए आप, नहीं तो आपको नुकसान होगा। क्या लगा सकते हैं दक्षिण दिशा की दीवार पर तो अच्छा रहेगा। घर के मुखिया की तस्वीर लगा दीजिए, वो बेहतर रहेगा। इससे घर के मुखिया का स्वास्थ्य बेहतर होता है। तो आप अगर दक्षिण दिशा में कुछ लगाना ही चाहते हैं तो घर के मुखिया की तस्वीर लगा दीजिए, या फिर दौड़ते हुए घोड़ों की तस्वीर लगा दीजिए। सात घोड़े हों और वाइट घोड़े हों तो ज़्यादा बेहतर होता है, आपको सफलता मिलती है। इसके अलावा घर के मेन गेट या दरवाजे के ऊपर घड़ी लगाना अच्छा नहीं होता है। ऐसा करना तनाव को बढ़ा सकता है। इससे घर से बाहर आते जाते समय कई तरह की निगेटिव एनर्जी का प्रभाव घड़ी पर पड़ सकता है, जिसकी वजह से आपको कई तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। तो घर के मेन गेट पर या दरवाजे पर या जस्ट उसके ऊपर कभी भी घड़ी नहीं लगानी चाहिए। इस बात को हमेशा जहन में रखें। घड़ी को घर की पूर्व, पश्चिम या उत्तर दिशा में लगाना शुभ होता है। पूर्व दिशा में लगाई गई घड़ी घर का वातावरण शुभ और प्यार वाला बनाए करके रखती है। पश्चिम दिशा में घड़ी लगाने से घर के सदस्यों के नए अवसरों की प्राप्ति होती है और उत्तर दिशा में लगाई गई घड़ी घर में पैसों के नुकसान को बचाती है। यानी कि पैसों के नुकसान से आप परेशान हैं तो घड़ी को आप उत्तर दिशा में घर में लगा लीजिए। अगर आप चाहते हैं कि घर में नए अवसर मिलें तो घड़ी को पश्चिम दिशा में लगा लीजिए। और अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में वातावरण शुभ रहे, प्यार बना रहे, यानी कि गृह क्लेश ज़्यादा होता है, झगड़ा ज़्यादा होता है, तो आप घड़ी को पूर्व दिशा में लगा दीजिए, आपके लिए शुभ रहेगा। बंद घड़ी को घर में रखने से पॉजिटिव एनर्जी की कमी होने लगती है और निगेटिव एनर्जी बढ़ने लगती है, जिससे सफलता बाधित होती है। तो कभी भी घर में आपको बंद घड़ी नहीं रखनी चाहिए, बेकार सामान घर में नहीं रखना चाहिए, तुरंत हटा देना चाहिए। साथ ही साथ घड़ी पर धूल जमे ये भी सही नहीं होता है, उसकी सफाई ज़रूर करते रहनी चाहिए, नहीं तो आपको फ़ायदा नहीं होगा, नुकसान होगा। कई लोग तो अपने हाथ में पहनी जाने वाली घड़ी को तकिए के नीचे रख करके सोने की आदत से परेशान है। यह आदत वास्तुशास्त्र के अनुसार बिल्कुल ही गलत मानी जाती है। ऐसा करने से मनुष्य की विचारधारा पर बहुत निगेटिव प्रभाव पड़ता है और उसका स्वभाव बदलने लगता है। इसलिए ध्यान रखें कि घड़ी को कभी भी सर के नीचे रख करके नहीं सोना चाहिए। घर में हरे और नारंगी रंग की और दुकान में काले और डार्क नीले रंग की घड़ी नहीं लगानी चाहिए। इससे घर और दुकान में नकारात्मक ऊर्जा का वास होने लगता है। घर के हॉल में चौकोर और शयन कक्ष में अगर घड़ी लगानी है तो गोल लगानी चाहिए। ऐसा करने से घर में शांति और प्यार बना रहता है। पेंडुलम वाली घड़ियों के लिए मान्यता है कि इंसान के जीवन के बुरे समय को दूर करने वाली होती है ये और तरक्की के नए अवसर लाती है। पेंडुलम वाली घड़ी के लिए भी पूर्व, पश्चिम या उत्तर दिशा ही शुभ होती है। ऐसी घड़ी ड्राइंग रूम में लगाना सबसे ज़्यादा बेहतर होता है। सही समय से आगे या पीछे चलने वाली घड़ियों को भी अच्छा नहीं माना जा सकता है, यानी कि जो घड़ी समय कम या ज़्यादा बता रही हो उसको आपको तुरंत बदल देना चाहिए या फिर उसका समय ठीक कर लेना चाहिए। बैटरी कमज़ोर हो गई है तो बैटरी तुरंत उसकी बदल करके और सही समय सेट कर लेना चाहिए, नहीं तो ऐसी घड़ियाँ मनुष्य के लिए उसकी हार या फिर नुकसान का कारण बन सकती हैं। इसीलिए घड़ी को हमेशा सही समय पर ही सेट करके रखना चाहिए, उससे तेज या कम करके नहीं रखना चाहिए, नहीं तो घड़ी से आपको नुकसान भी हो सकता है। इन नियमों का जो पालन करते हैं वो जीवन में बहुत तरक्की करते हैं। यह आज की वीडियो रही। ऐसी ही नई वीडियो हम इस चैनल के माध्यम से लेकर के आते रहेंगे। तो नई वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, ताकि नई वीडियो जब भी हम लाएं नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। साथ ही साथ वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट करें ताकि अन्य लोगों तक पहुंच सके। फिलहाल विदा लेते हैं आज की इस वीडियो से, जुड़ेंगे नई वीडियो में। तब तक आप सभी खुश रहें, आनंदित रहें, प्रेम से बोलें हर हर महादेव।